तो दोस्तों aap sabhi के फ़ोन में डेवलपर की सेटिंग ज़रूर होती है। जी हाँ दोस्तों, हर एक फ़ोन के अंदर ये सेटिंग दी हुई होती है और आज दोस्तों हम आपको आपके डेवलपर की चार ऐसी सेटिंग्स के बारे में बताएंगे जिन्हें दोस्तों अगर जाकर के आप अपने डेवलपर में ON कर देते हैं तो दोस्तों आपके इस फ़ोन की जो बैटरी है इसे आप दोस्तों चार से पाँच दिन तक चला सकते हैं। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको अपना डेवलपर ON करना है, उसके बाद जो मैं चार सेटिंग बताऊंगा उन चारों सेटिंग्स को आपको अपने डेवलपर में करना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना फ़ोन चार्ज करना है और फिर एक बार चार्ज करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन की बैटरी चार से पाँच दिन तक चलेगी। लेकिन दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा देखना है और इन चारों सेटिंग्स को जैसे मैं बताऊंगा वैसे करना है, तभी दोस्तों ये ट्रिक आपको फ़ोन में वर्क करेगी। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले आप लोग यहाँ पर इस बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, उसके बाद सब्सक्राइब को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। अब इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना, कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है, आपको नाइस ट्रिक लिख के सेंड कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं, चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों डेवलपर की जो चार सेटिंग मैं आपको बताने जा रहा हूं, इन चारों सेटिंग्स को आपको करना है। तो डेवलपर में आपको तीन सेटिंग करनी है, उसके बाद चौथे नंबर की सेटिंग जो मैं बताऊंगा वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसे आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाकर करना होगा। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आपके फ़ोन का डेवलपर ऑप्शन ON नहीं है तो आपको डेवलपर ऑप्शन ON करना है। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है, यहाँ पर ऊपर सर्च बार दिखाई देगा तो यहाँ पर आपको सर्च करना है बिल्ड नंबर। अब जैसे यहाँ पर आप बिल्ड नंबर लिखेंगे, फर्स्ट नंबर पर बिल्ड नंबर की सेटिंग आ जाएगी, तो इस पर आपको टैप करना है। यहाँ पर बिल्ड नंबर ढूंढकर इस पर आपको जल्दी से सात बार टैप करना है और आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग ON हो जाएगी। तो ये डेवलपर ऑप्शन ON करने का तरीका है। अब आपको सेटिंग में सबसे नीचे या सिस्टम सेटिंग या एडिशनल सेटिंग में सबसे नीचे डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग मिल जाएगी, तो इसे आपको ओपन करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको तीन सेटिंग करनी है और फिर चौथे नंबर की सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग जो है आपको अपने फ़ोन में करनी है। तो सबसे पहली सेटिंग करने के लिए आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको रनिंग सर्विसेज का ऑप्शन दिखाई देगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको टैप करना है और यहाँ पर आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में जितनी सारी सर्विस रन हो रही होंगी वो सभी आपको देखने को मिल जाएंगी। तो आपको एक एक करके इन सभी सर्विसेज को जो है यहाँ पर स्टॉप कर देना है। अब यहाँ पर आप जैसे स्टॉप करेंगे ये सर्विस जो है आपकी स्टॉप हो जाएगी। तो इससे दोस्तों जब इतनी सारी सर्विस रन करती हैं तो आपके फ़ोन की बैटरी भी बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म होती है। तो इन सभी को स्टॉप करने से आपकी बैटरी का बैकअप जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये दोस्तों आपकी पहली सेटिंग हो गई।
उसके बाद दोस्तों आपको सेकेंड नंबर की सेटिंग करने के लिए थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे दोस्तों आने के बाद आपको यहाँ पर एक सेटिंग ढूंढ लेनी है, इने इनेबल जीपीयू डब लेयर्स। अब दोस्तों ये सेटिंग जो है ON होती है, तो इसे आपको क्या करना है, इसे आपको फ़ोन में ON करके कभी नहीं रखना, इसे आपको बंद कर देना है। क्योंकि दोस्तों इसे ON करने से होता क्या है कि आप जब भी जो है अपना कोई एप्लीकेशंस वगैरह ओपन करते हैं तो आपके फ़ोन का जो जीपीयू है वो उसके जो है लोड करने की अलग से परमिशन अलाउ करता है, तो उसके कई लेयर्स में उस एप्लीकेशन को लोड करता है। इससे दोस्तों आपकी बैटरी बहुत जल्दी ख़त्म होती है। तो इसे दोस्तों आपको कभी भी ON करके नहीं रखना है। ये दूसरी सेटिंग आपको बंद करनी है। उसके बाद दोस्तों आपको तीसरे नंबर की सेटिंग भी आपको बंद करनी है। तो तीसरे नंबर की सेटिंग का आपको यहाँ पर मिलेगी। यहाँ पर इस सेटिंग का नाम है मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव के नाम से। अब दोस्तों ये सेटिंग जो है ON होगी। अब इससे क्या होता है कि आपका फ़ोन का मोबाइल डाटा यहाँ से भी ON है और जब यहाँ से भी ON होता है तो क्या होता है कि आप जब भी अपने फ़ोन को वाईफाई से या कहीं कनेक्ट करते हैं तो आपका जो नेटवर्क है वो काफ़ी फास्ट कर देता है और इससे आपकी बैटरी जो है वो काफ़ी जल्दी जल्दी ख़त्म होती है। तो इसे आपको यहाँ से बंद रखना है, ऑलवेज पर इसे ON करके नहीं रखना है। आपका डाटा यहाँ से ON रहेगा, उससे इंटरनेट पर आपके कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ना तो स्पीड पर फ़र्क पड़ेगा। तो ये तीन सेटिंग दोस्तों आपको करनी है। उसके बाद आपको डेवलपर से बाहर निकल आना है। और दोस्तों अब डेवलपर से बाहर आने के बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर अब जो है चौथे नंबर की सेटिंग करनी है, जिसके बारे में मैंने बताया था। तो चौथे नंबर की सेटिंग करने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च करना है बैटरी सेटिंग। अब हर एक फ़ोन में दोस्तों बैटरी सेटिंग के नाम से सेटिंग होती है, तो इस बैटरी सेटिंग को आपको ओपन करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा पावर बूस्ट का, तो इस पर आपको टैप करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी turn on power boost automatically. अब ये सेटिंग बंद होगी तो आपको क्या करना है कि आपको इसे ON कर देना है और इसे यहाँ पर आपको फुल पर नहीं करना, इसे आपको जो है 50% या 45% या 55% पर सेट कर देना है। अब इससे होगा क्या कि दोस्तों आप जब भी अपने फ़ोन को चार्ज करेंगे तो जैसे ही आपका फ़ोन 50% चार्ज होगा तो क्या करेगा कि आपकी बैटरी के पावर को जो है ऑटोमेटिकली बूस्ट कर देगा और इससे दोस्तों आपकी बैटरी का बैकअप जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो बस दोस्तों इस सेटिंग को आपको कर देना, उसके बाद आपको यहाँ से बाहर निकल आना है। और अब दोस्तों आप देखेंगे कि आपके फ़ोन की बैटरी का बैकअप काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और जो बैटरी आप की एक दिन भी नहीं चलती थी तो आप उस बैटरी को एक बार चार्ज करने के बाद तीन, चार, पाँच दिन तक चला सकते हैं। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और आगे भी ऐसी वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.